स्वागत है आपके अपने YouTube channel ITI pathshala में। तो बच्चों, आज का जो क्वेश्चन है वो single riveted single strap butt joint से रिलेटेड है। इस क्वेश्चन में आपको प्लेट की थिकनेस कितनी गिवन है, 36 mm। तो आपको single strap single riveted butt joint की drawing बनानी है जिसमें आपको plate thickness कितनी गिवन है, 36 mm। तो BUTT JOINT में क्या होता है, दो प्लेट को आमने सामने इस प्रकार से रख के और ऊपर एक शीट यूज करते हैं, स्ट्रैप यूज करते हैं और रिवेट की मदद से ज्वाइन करते हैं। ठीक है, जब प्लेट को इस तरीके से आमने सामने आपकी दो प्लेट है, ब्लू और ये ऑरेंज कलर की, इन दोनों प्लेट को हमने आमने सामने इस प्रकार रखकर एज को एज से मिलाकर और ऊपर एक स्ट्रैप की मदद से, ठीक है, ये थर्ड प्लेट की मदद से हमने इनको ज्वाइन किया है। और यहाँ पर हमने क्या यूज कर रखे है, ये रिवेटेड यूज कर रखे हैं। अब यहाँ पे देखने में तो दो रो दिखाई दे रही है, बट जो एक प्लेट है आपके पास, ये दो प्लेट थी, मेन प्लेट ये ऑरेंज की और ये ब्लू, तो आपकी मेन प्लेट में से कितनी रो गई है रिवेट की, वन रो गई है। ठीक है, इस ऑरेंज प्लेट में से कितनी रो है, वन। इसी तरीके से जो आपकी ये ब्लू वाली प्लेट है इसमें से जो रिवेट की रो है वो भी क्या है, सिंगल रो है, इसलिए इसको क्या बोला जाता है, single strap butt joint. ठीक है, सिंगल स्ट्रैप क्यों, क्योंकि हमने ऊपर ये जो एक प्लेट रखी है वो क्या है, ऊपर ग्रीन कलर वाली सिंगल। अगर सेम एक नीचे की तरफ रखते हैं हम, जैसे हमने एक ग्रीन प्लेट रखी हुई है ऊपर, अगर सेम नीचे की तरफ रखते हैं तो वो क्या हो जाता है, डबल स्ट्रैप BUTT JOINT. तो drawing शुरू करने से पहले सबसे पहले आपको ये सभी न्यूमेरिकल वैल्यू कैलकुलेट करनी पड़ेंगी। तो सबसे पहली वैल्यू की हमारी plate thickness जो हमें क्वेश्चन में गिवन है 36 mm। उसके बाद रिवेट डाया, जो आप यहाँ पे ये रिवेट यूज कर रहे हो इनका डाया निकालना है। तो डाया का फॉर्मूला होता है 6 √T। T की वैल्यू हमने क्वेश्चन से पुट करी 36 mm, जिसको सोल्व करने पर ये कितना आ जाएगा आपके पास, 36 mm। ठीक है, क्योंकि 36 का जब अंडर रूट करोगे तो वो 6 आ जाएगा, 6 × 6 कितना हो जाएगा, 36 mm। उसके बाद पिच ऑफ the rivet, जो आपके ये रिवेट यूज कर रहे हो इनके सेंटर टू सेंटर ये जो डिस्टेंस होती है ये क्या होती है आपकी पिच ऑफ the rivet. तो इसका फॉर्मूला क्या होता है, 3D। D की वैल्यू आपने अभी कैलकुलेट किया वो कितनी आई, 36 mm। यहाँ पर रखने के बाद ये कितनी आई आपके पास, 108 mm। ठीक है, उसके बाद लैप, तो ये जो आपकी दो मेन प्लेट थी, एक ऑरेंज और ब्लू, इसके ऊपर जो आपने ये स्ट्रैप यूज करी इसका कितना लैप है, ठीक है, इस पॉइंट से लेके इस पॉइंट तक, इसका फॉर्मूला क्या होता है, 1.5 D। ठीक है, और D की वैल्यू कैलकुलेट करी थी अभी, वो कितनी थी, 36 mm। तो इसको यहाँ रखने पे सोल्व किया तो ये कितना है हमारा, 54 mm। उसके बाद सिंगल कवर प्लेट की जो थिकनेस होती है, जो आपने ये कवर प्लेट यूज कर रखी है ऊपर, तो इस कवर प्लेट की जो थिकनेस होती है 1.125 इंटू टी। टी ऑलरेडी हमें क्वेश्चन में कितनी गिवन है 36 mm। तो इसको सोल्व किया तो ये कितना है हमारे पास 40.5 mm। तो इसको राउंड ऑफ कर लेना 40 mm, ठीक है। उसके बाद रो पिच, रो पिच कौन सी होती है, इन दोनों रिवेट के बीच की दूरी, ठीक है। एक रो आपकी ये है रिवेट की, दूसरी रो ये है, इन दोनों रो के बीच में जो ये वाली दूरी होती है उसको क्या बोलते हैं, रो पिच। इसका जो फॉर्मूला होता है 2D plus 6 mm। D की वैल्यू हमने ऊपर कैलकुलेट की थी, जिसको सोल्व करने पर ये कितना आया 78 mm। तो आपने ये सभी वैल्यू सबसे पहले कैलकुलेट करनी है, उसके बाद आपको अपनी ड्राइंग बनाना स्टार्ट करना है। तो ड्राइंग शीट के ऊपर सबसे पहले क्या करोगे आप, दो सेंटर लाइन इस तरीके से ड्रॉ कर लोगे। इनके बीच का जो गैप रखोगे आप कितना रखोगे 78 mm, जो भी आपकी रो पिच आएगी, ठीक है। रो पिच की वैल्यू कितनी है हमारे पास 78 mm। तो आपने दो लाइन ड्रॉ कर लेनी है सेंट्रल लाइन, और उनके बीच में जो गैप रखना वो 78 mm, जो आपकी रो पिच के इक्वल है। तो उसके बाद आपको इस तरीके से तीन लाइन लगा लेनी है। सबसे ऊपर वाली आपकी कवर प्लेट है, नीचे वाली मेन प्लेट है, ठीक है। तो मेन प्लेट की थिकनेस हमें क्वेश्चन में गिवन थी, वो कितनी थी 36 mm। ऊपर जो कवर प्लेट हमने ये ड्रॉ करी है, ठीक है, ये जो गैप है वो हमने कैलकुलेट की थी सिंगल कवर plate thickness, वो कितनी आई थी 40 mm, ठीक है। तो नीचे ये जो दो लाइन के बीच का गैप रहेगा 36 mm, ऊपर वाली प्लेट का जो गैप रहेगा वो कितना होगा 40 mm। उसके बाद इसके जो बीच में इस तरीके से लाइन को बंद करोगे, ठीक है, क्योंकि ये हमारी दो प्लेट है, एक प्लेट इधर और एक प्लेट इधर, ये इसके बिल्कुल सेंटर में रखना आपको, ठीक है। दोनों रो पिच की जो ये लाइन थी आपकी, इसके बिल्कुल सेंटर में यहाँ पर रखना है। उसके बाद अब अपने रिवेट ड्रॉ करोगे, ठीक है। रिवेट का डाया हमने कैलकुलेट कर रखा, वो कितना आया 36 mm, ठीक है। तो ये आपके रिवेट का सेंक हुआ। तो दोनों रो पिच की जो सेंट्रल एक्सिस थी यहाँ पर ड्रॉ कर देना है, ठीक है, और एक इधर ड्रॉ कर देना। उसके बाद आपको अपने रिवेट के हेड ड्रॉ करने हैं, उसके लिए मार्किंग करोगे। तो इस पॉइंट से ऊपर कितना जाना आपको 0.7 D, ठीक है। इस पॉइंट से ऊपर कितना 0.7 D, 0.7 D की हम वैल्यू कैलकुलेट कर चुके हैं, वो कितनी आई 25 mm। तो इस बिंदु से ऊपर कितने पर निशान लगाया 25 mm। तो चारों तरफ आपने ये निशान लगा लेने हैं 25 mm की दूरी पर। उसके बाद क्या करोगे आप, इसके अंदर इस पॉइंट से लेके अंदर कितना जाओगे 28 mm। तो ये वैल्यू कितनी होती है हमारी 0.8 D। 0.8 D की वैल्यू जब हमने कैलकुलेट की वो कितनी 28 mm। तो चारों तरफ इस पॉइंट से अंदर 28 mm, इस पॉइंट से भी अंदर 28 mm, इस पॉइंट से अंदर की तरफ 28 mm की दूरी पर मार्किंग कर लोगे। अब आप क्या करोगे, अपनी कंपास को इस बिंदु पर रखोगे, ठीक है, जो ये आपने सेंटर मार्क किया है, इन सेंटर मार्क पर अपनी कंपास रखते हुए और ये जो स्टार्टिंग वाली मार्किंग थी यहाँ तक खोलते हुए आपने क्या करना है, हेड को कंप्लीट करना है, ठीक है। तो ये आपने हेड ड्रॉ कर चुके हो। इतनी ड्राइंग कंप्लीट करने के बाद अब आपको ये जो लैप कवर है, ठीक है, ये ड्रॉ करना है। उसके लिए क्या करोगे आप, अपना प्रोटेक्टर यूज करोगे, दोनों तरफ प्रोटेक्टर रखकर, ठीक है, इस सेंट्रल एक्सिस से इधर कितना होगे, जो आपने लैप कवर कैलकुलेट किया तो कितना था 54 mm, तो सेंट्रल एक्सिस से इधर कितना होगे 54 mm की दूरी पर इस तरीके से इधर 110 डिग्री का एंगल बना दोगे। ठीक इसी प्रकार से सेंट्रल एक्सिस से इधर आके 54 डिग्री पर और आपने इधर 110 डिग्री का एंगल बना देना, 0 10 20 90 100 और 110 डिग्री। सेम इस इधर से 0 10 20 30 90 90 के बाद 100 और 110 डिग्री। इस तरीके से दोनों तरफ ये लाइन ड्रॉ कर देनी है आपको अपनी कवर प्लेट में। जब आप ये अपनी कवर प्लेट में ड्रॉ कर चुके होंगे तो ये जो ये एक्स्ट्रा लाइन है इन सबको क्या करोगे आप इरेज करोगे और इनको इस तरफ से और इस तरफ से जो नीचे वाली प्लेट थी उनको बंद करोगे। अब आपको ये अपने जॉइंट का ये टॉप व्यू कंप्लीट करना है, ये आपका फ्रंट व्यू हुआ इसका। तो टॉप व्यू कैसे कंप्लीट करोगे, सबसे पहले क्या करोगे अपनी पिच की मार्किंग करोगे, ठीक है। तो पिच कितनी है हमारे पास 3D, जिसकी वैल्यू कितनी है 108 mm। तो जितने भी रिवेट आपको शो करने हैं, मान लो हम यहाँ पे दो रिवेट शो करते हैं तो आपने दो मार्किंग लगा ली, ठीक है। दोनों के बीच में गैप कितना रखना है पिच के इक्वल। अगर तीसरा रिवेट आपको शो करना होता तो 108 mm और नीचे रख लेते, ठीक है। तो हम दो ही रिवेट शो कर रहे हैं इसके अंदर, तो आपको पिच की मार्किंग कर लेनी है जिनके बीच का गैप कितना रहेगा 108 mm। अब क्या करोगे, अपनी कंपास से जो रिवेट का ये डाया आया था शैंक का उतना ओपन करके, ठीक है। तो डाया कितना आया था हमारे पास 36 mm जो हमने कैलकुलेट किया था, तो 18 mm की प्रकार खोलकर इसके सेंटर बिंदु पर रखकर यहाँ अपने अपने सर्कल ड्रॉ कर देनी है। ये वाले सर्कल आपको किस तरीके से रखने हैं, डॉटेड रखने हैं, ठीक है, क्योंकि ये टॉप व्यू में क्या रहेगा, ये वाला पोर्शन हिडन रहेगा, तो ये आपको डैश डैश में रखने हैं। उसके बाद ये बार वाला सर्कल आएगा, इसके लिए क्या करोगे, कंपास को इस बिंदु पर रखकर इतनी दूरी क्या करोगे आप मेजर कर लोगे, ठीक है। ये वाली दूरी आप मेजर करोगे। ये दूरी मेजर करने के बाद अपने कंपास को सेंटर बिंदु पर रखकर चारों सर्कल ड्रॉ कर दोगे, ठीक है। आपने क्या किया, ये वाली दूरी कंपास में माप ली। कंपास में मापने के बाद यहाँ से यहाँ तक, उसके बाद अपनी कंपास को इस सेंटर पॉइंट पर रखकर आपने ये सर्कल ड्रॉ कर दिया। जब आप इतनी ड्राइंग बना लो उसके बाद क्या करोगे, ये जो आपका टेपर वाला पार्ट है इससे नीचे प्रोजेक्टर लेकर आओगे, ठीक है। इस तरीके से ये आपको बिल्कुल हल्के लेके आने हैं, स्टार्टिंग में लाइट रखने हैं आपको। अब उसके बाद क्या करोगे, इसको इस ऊपर और नीचे दोनों तरफ से क्या कर दोगे, क्लोज कर दोगे। क्लोज करने के बाद जो इसकी ये सेंट्रल लाइन थी, इसकी बिल्कुल सेंट्रल लाइन थी, इसकी बिल्कुल सीध में नीचे एक लाइन ड्रॉ करोगे और इसको जो आपकी ये नीचे वाली प्लेट है इनके इक्वल क्लोजिंग करोगे।
तो सबसे पहले जो ये नीचे वाली प्लेट थी इसको इसके बराबर, ठीक है, ये कोना बिल्कुल इसके सीध में होना चाहिए, इस तरफ से क्लोज कर देना। और फिर इसको थोड़ा सा नीचे से स्टार्ट करके इस तरफ ये कोना इसके बराबर रखना है, तो इस तरीके से इसको बंद कर देना, ठीक है। तो सबसे पहले ये बीच में हमने कौन सी बनाई थी, जो सबसे ऊपर वाली हमारी कवर प्लेट थी। उसके बाद हमने ये इधर वाली प्लेट बनाई जो सबसे इधर नीचे की तरफ है। फिर ये इधर वाली प्लेट है जो वो ये वाली है। क्योंकि ये जो प्लेट अब नीचे है तो ये वाली लाइन क्या रहेगी हमारी, डॉटेड रहेगी। तो आपको इसको क्या कर देना है, डॉटेड कर देना है। और जो कवर प्लेट है वो टॉप में है तो उसकी ये जो लाइन है क्या रहेंगी, डार्क रहेंगी। उसके बाद क्या करोगे, इसके दोनों तरफ जिगजैग लाइन ड्रॉ कर दोगे। और अंत में आप क्या करना, इसके अंदर 45 डिग्री के लाइन पर आपको हैचिंग कर देनी है, ठीक है। तो हैचिंग ध्यान रखना, अगर इसमें राइट साइड रखते हो तो इसको लेफ्ट साइड में रखना, क्योंकि दोनों प्लेट क्या है, अलग है। और इसमें एक अलग थोड़ा सा एंगल को इंक्रीज या डिक्रीज करके आप हैचिंग लाइन ड्रॉ कर सकते हो आप अपनी कवर प्लेट में। तो बच्चों इस तरीके से आपका single riveted single strap butt joint का क्वेश्चन कंप्लीट होगा। तो I hope बच्चों को क्वेश्चन समझ में आया होगा। IT संबंधित सब प्रकार की अपडेट पाने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल iti pathshala के साथ बने रहिए। Thank you.